आयुषी जब से अपनी सहेली के घर से आई थी, तब से वो अपनी माँ से बार बार कैक्टस का पौधा खरीदने के लिए कह रही थी। उसकी माँ कई बार मना भी कर चुकी थी, लेकिन आयुषी फिर से अपनी माँ से यही बात बोल रही थी। तभी उसकी दादी उस पर चिल्लाकर बोली, है, इधर आ लड़की, सुबह से देख रही हूँ, अपनी माँ के आगे पीछे घूम रही है, नहीं लगाते घर में कैक्टस का पौधा, अरे मनहूस होता है। दादी, आप कौन से जमाने की बात कर रहे हो? आपको नहीं पता, मेरी सहेली के घर में कैक्टस के दो पौधे हैं और उस पर इतने सुंदर पीले रंग के फूल आते हैं। मुझे बहुत अच्छे लग रहे थे। आयुषी, मैं इसके बाद दोबारा से नहीं कहूँगी। मैंने कहा ना, कैक्टस का पौधा घर में नहीं लगाते हैं। पौधा लगाना ही है, है तो तुलसी का लगाओ, एलोवेरा का लगाओ, जो किसी काम भी आए। है भला कांटों का पौधा लगाकर तुम क्या करोगी? दादी, उस पर बहुत सुंदर फूल आया हुआ था और वो इतना प्यारा लग रहा था, बस एक खरीदने दो। अब तो आयुषी की दादी को गुस्सा आ जाता है और वो खड़ी होती हैं और एक थप्पड़ आयुषी के मुंह पर रख देती हैं। माँ जी, मैं समझा लेती, अब बड़ी हो गई है, इस तरह छोटी छोटी बातों पर आप उसे थप्पड़ मत मारा करो। हाँ, तुमने ही अपने लाड प्यार से उसे इतना बिगाड़ दिया है। अब थप्पड़ खा लिया है ना, चुपचाप बैठी रहेगी। हाँ। आयुषी के बाबा महंत बाबू अपनी एक छोटी सी पंसारी की दुकान मोहल्ले में चलाया करते थे। आमदनी ठीक ठाक थी। घर में आयुषी, आयुषी की माँ और दादी और उसका छोटा भाई था। महंत बाबू सुबह सवेरे ही अपनी दुकान खोल लिया करते थे और रात तक घर आया करते थे। इस बीच सारे घर का निजाम आयुषी की दादी के हाथों में होता था। रात को जब महंत बाबू अपने काम से वापस आए,
अरे ये आयुषी कहाँ है? दिखाई नहीं दे रही। अरे सो गई है क्या?
सोई नहीं है, मुंह फुलाकर पड़ी हुई है, कह रही है कैक्टस का पौधा लगाऊंगी। हाँ, भला ये भी कोई पौधा होता है?
अरे माँ, तो किन चक्करों में पड़ी हुई है? अरे भाई, आजकल इन बातों को कौन मानता है? आजकल तो कैक्टस का पौधा सजावट के काम आता है, और पौधा ही तो मांग रही थी है? आपको पता है परसों उसका जन्मदिन है। आपने उसे बेवजह नाराज कर दिया।
हम्म, ये लो भाई, अब तो इस घर में मेरी कोई सुनता ही नहीं है। हाँ। दादी गुस्से में मुंह फुलाकर बैठ जाती है। तब महंत बाबू अपनी माँ को मनाने लगते हैं। उसके बाद वो आयुषी के पास जाते हैं और उसे प्यार से समझाने लगते हैं। रहने दो बाबा, आप भी दादी की ही बातें बोल रहे हो। एक पौधा ही मांग रही हूँ और कुछ भी नहीं मांग रही। मैं तो आपकी प्यारी बेटी हूँ ना, और पढ़ाई में भी अच्छी हूँ, घर के कामों में भी अच्छी हूँ, तो क्या मुझे एक पौधा नहीं मिल सकता?
अरे बेटा, तुझे जितने पौधे चाहिए उतने पौधे ले, हुँ? लेकिन कैक्टस का पौधा बेटा, तेरी दादी नाराज होती है।
मैं उसे यहाँ इस कमरे की खिड़की पर रखूँगी, दादी के पौधों के साथ नहीं रखूँगी। प्लीज़ ना बाबा, बस एक पौधा दिला दो। आयुषी की जिद के सामने महंत बाबू हार जाते हैं और उसे पैसे दे देते हैं कि कल स्कूल से आते समय वो अपने लिए पौधा खरीद लाए और आयुषी खुश हो जाती है। अगले दिन वो जब स्कूल से घर की तरफ़ आ रही थी, तब वो नर्सरी से वैसे ही कैक्टस का पौधा खरीद लेती है, जैसा उसने अपनी सहेली के घर पर देखा था, और उसे अपने स्कूल बैग में रखकर अपने कमरे में ले आती है।
दीदी, आप पौधा खरीद कर ले आई हो हाँ? दादी को पता चल गया तो?
दादी हमारे कमरे में नहीं आती है, और चुगलखोर, अगर तूने दादी को बताया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। फिर मैं भी दादी को बता दूँगी कि तू चुपके चुपके कितनी सारी टॉफी खाता है।
नहीं नहीं दीदी, मैं नहीं बताऊंगा, पर ये बहुत प्यारा लग रहा है, इसको यहाँ रख ले खिड़की के पास। हुँ?
आयुषी पौधे को खिड़की के पास रख देती है और उसका भाई भागकर एक गिलास पानी लाता है। फिर वो पौधे में पानी डालते हैं और दादी के पास जाकर बैठ जाते हैं। अगले दिन आयुषी का बर्थडे बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है, लेकिन उसी रात महंत बाबू की दुकान में चोरी हो जाती है और चोर सारा सामान लेकर दुकान में आग भी लगा जाते हैं। और जब तक महंत बाबू को इस बात की खबर मिलती है, दुकान राख हो चुकी थी। वो अपना सर पकड़कर बैठ जाते हैं। अरे, अब जो होना था हो गया बेटा। तूने दुकान का इंश्योरेंस तो किया हुआ था ना?
माँ, तुम कैसी बात कर रही हो? मोहल्ले की दुकान थी, भला ऐसी छोटी दुकान का क्या इंश्योरेंस करा था? अरे मैं तो लुट गया, बर्बाद हो गया, तबाह हो गया।
मेरे पास कुछ गहने रखे हैं, उन्हें बेचकर दोबारा से दुकान शुरू कर लो।
हाँ, जानता हूँ तुम्हारे पास कितने गहने रखे। एक वो चांदी का हार जिसमें सोने का पानी फिरा है और एक वो सोने की चेन। अरे इससे कुछ नहीं होगा।
सारे घर में मायूसी छा जाती है। दोनों बच्चे अपने कमरे में सो रहे थे कि तभी सुबह सुबह दादी उनके कमरे में पहुँच जाती है और खिड़की पर रखा हुआ कैक्टस का पौधा देखकर चिल्लाने लगती है। हाँ, देखा, मैंने कहती थी कि ये पौधा मनहूस होता है। घर में आते ही तुम्हारी दुकान जल गई। ज़रूर ज़रूर तुमने ही अपनी लड़की को कहा होगा पौधा लाने के लिए। अब भुगतो आयुषी, अभी के अभी पौधे को उठाकर बाहर फेंक और ना जाने क्या क्या तूफ़ान लेकर आएगा।
माँ, अरे मेरा गुस्सा बच्चों पर मत उतारो। आओ आओ तुम इधर बैठो।
दादी ने इतना हंगामा मचा दिया कि आयुषी और उसका भाई उठ गए थे और आयुषी ने अपने कैक्टस के पौधे के गमले को कस कर अपने हाथों में पकड़ लिया, जैसे कि कोई उसे छीन ना ले।
कहो अपनी बेटी से, फेंके उस पौधे को घर से बाहर। महंत बाबू किसी तरह अपनी माँ को चुप कराते हैं और उधर आयुषी रोते हुए पौधे को बोलने लगती है। पता नहीं दादी तुम्हारे बारे में क्या क्या बोलती रहती है, पर मैं जानती हूँ तुम बहुत ही प्यारे हो, तुम कभी किसी का बुरा नहीं कर सकते। कांटे होने का मतलब ये थोड़ी है कि तुम बुरे हो। कोई कुछ भी कहे, मैं तुम्हें नहीं फेंकूँगी।
दीदी, आप इस पौधे को फेंक दो, पता है ना बाबा की दुकान जल गई है।
बाबा की दुकान से इस पौधे का क्या मतलब है? मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा।
हाँ हाँ, मेरा कोई कसूर नहीं। दुकान पर चोरी चोरों ने की और आग भी उन्होंने ही लगाई। मैं तो तुम्हारे बाबा की दुकान के पास भी नहीं गया।
कैक्टस के पौधे को बोलता हुआ देखकर दोनों भाई बहन हैरान हो जाते हैं। आयुषी उसे आराम से खिड़की के पास रख देती है। हाँ, क्या क्या कैक्टस का पौधा बातें करता है? पर मेरी सहेली के घर में तो कैक्टस का पौधा बातें नहीं करता।
वो नहीं बोलता होगा। मैं तुम्हारी बात मानता हूँ, लेकिन मैं तो एक जादुई कैक्टस हूँ और मैं तो बहुत बातें करता हूँ। मुझे तो बातें करना बहुत पसंद है। कल से तो मैं चुपचाप यहाँ पर बैठा हुआ था और तुम्हारे घर की सारी प्रॉब्लम्स को देख रहा था, जिसके लिए मैं बिल्कुल भी जिम्मेदार नहीं हूँ। जाकर बता दो अपनी दादी से, जाओ।
दादी की बातों का बुरा मत मानो, दादी तो कुछ भी बोलती रहती है, लेकिन वो दिल की बुरी नहीं है। मुझे और मेरे भाई को बहुत प्यार करती है।
तुम अगर कहती हो तो मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ, और तुम तो सचमुच में बहुत प्यारी सी गुड़िया हो। अच्छा, अब बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या करूं? कल तुम्हारा बर्थडे भी था, फिर घर में इतना बड़ा हादसा हो गया, मैंने तुमसे पूछा ही नहीं कि तुम्हें बर्थडे पर क्या चाहिए।
ये सुनकर दोनों भाई बहन खुश हो जाते हैं और <laughs> मुझे तो कुछ नहीं चाहिए, बस बाबा की दुकान का कुछ कर दो। कुछ ऐसा कर दो कि बाबा के पास में बहुत बड़ी दुकान हो। उनका सपना था उनके पास बहुत बड़ी दुकान हो जो हमेशा ग्राहकों से भरी रहे, खूब आमदनी हो जिससे कि वो हमारी हर ख्वाहिश पूरी कर सके।
हम्म, बस इतनी सी बात है।
तो आओ, अपने बाबा को बुला कर लाओ। अरे नहीं नहीं, ऐसा करो, तुम मुझे अपने साथ ले चलो।
आयुषी और उसका भाई कैक्टस के पौधे को ले जाकर ड्राइंग रूम में रख देते हैं, जहाँ पर दादी, बाबा और माँ तीनों बहुत ही उदास बैठे हुए थे।
आयुषी बेटा, तुम्हें पता है ना कि दादी नाराज़ है, फिर भी तुम इस पौधे को यहाँ ले आई हो हाँ? गलत बात है बेटा, बड़ों की बात सुन लिया करो।
बाबा, मैं तो इस पौधे के कहने पर यहाँ पर इसे लेकर आई हूँ। ये आपसे कुछ कहना चाहता है। हाँ, यहाँ सब कुछ जलकर खाक हो गया और तेरी लड़की को देखा मज़ाक आ रहा है।
नहीं नहीं दादी, आयुषी को कोई मज़ाक नहीं आ रहा है, मैंने ही उससे कहा था।
जादुई कैक्टस ने जैसे ही बोलना शुरू किया, वो तीनों हैरान हो गए और दादी तो चिल्लाकर कहने लगी, हाँ, ये कोई भूत है, इसे घर से बाहर फेंको।
अरे दादी, मैं कोई भूत नहीं हूँ, मैं एक जादुई कैक्टस हूँ और यहाँ पर आयुषी के बाबा की मदद करने के लिए आया हूँ। कैसी मदद करना चाहते हो?
तभी कैक्टस का पौधा धीरे धीरे हिलने लगता है। उसमें जितने भी कांटे लगे हुए थे, उसके हर एक कांटे में से एक छोटा छोटा हीरा बिखर कर टेबल पर गिर जाता है। उन चमकते हुए हीरो को देखकर सबकी आँखें फटी की फटी रह जाती हैं।
हम्म, इस तरह की मदद ये हीरे करते हैं। तुम इन्हें बेच दो, उसके बाद में तुम एक बड़ा सा डिपार्टमेंटल स्टोर खोलो, और अगर कम पड़े तो मुझे बता देना, मैं तुम्हें और भी हीरे दे सकता हूँ। सब मुझे गलत समझते हैं। मेरे कांटों का मेरे लिए बड़ा ही उपयोग है। मेरे सुंदर फूलों को कोई तोड़ ना ले, इसलिए ये कांटे मेरे फूलों की रक्षा करते हैं, जैसे आप महंत बाबू अपने बच्चों की रक्षा करते हैं।
जादुई कैक्टस ने जब ये बात कही तो दादी भी चुप हो गई और सोचने लगी, हाँ, कह तो तुम ठीक ही रहे हो। इस तरीके से तो मैंने कभी कांटे वाले पौधों के बारे में सोचा ही नहीं। <laughs> ये बात तो सच है, जितने भी कांटे वाले पौधे होते हैं उन पर बड़े सुंदर सुंदर फूल आते हैं। और मैं बेवजह ही इतना भला बुरा कह दिया। तुम मुझे माफ करना। तुम तो मेरे बेटे के लिए भगवान का कोई फरिश्ता बनकर आए हो। देखा दादी, मैं कहती थी ना कि कैक्टस का पौधा बहुत प्यारा होता है।
आप क्या सोच रहे हो महंत बाबू? उठो और जाकर अपना नया काम शुरू करो। हाँ हाँ हाँ, मुझे अभी भी अपनी आँखों पर यकीन नहीं हो रहा कि मेरे सामने इतने सारे हीरे पड़े हैं। अब तुमने तो इतनी बड़ी मदद की है कि कि मैं मैं क्या बताऊँ।
जितना तुम्हारा शुक्रिया अदा किया जाए बहुत कम है, बहुत कम है सच में। तो फिर सोच क्या रहे हो? शुभ काम में देरी क्या? जाओ और जाकर इन हीरों को बेचो और अपना नया काम शुरू करो। जब भी मेरी मदद की ज़रूरत हो तुम बेहिचक मुझे बता देना।
और इस तरह जादुई कैक्टस ने अपना जादू सारे परिवार पर चला दिया। अब आयुषी के परिवार में कभी कोई दिक्कत नहीं हुई और सब लोग जादू कैक्टस को बहुत प्यार करने लगे।
एक समय की बात है, दूर कहीं एक छोटा सा गांव था। उसमें बहुत सारे फल और सब्जियां रहते थे। वो सभी आपस में बहुत प्यार से रहते। उस गांव में एक बैंगन और एक तोरई का परिवार पड़ोस में रहते थे। बैंगन का परिवार बहुत गरीब था, वहीं दूसरी तरफ तोरई का परिवार, उसके पास थोड़ा बहुत धन था। तोरई और बैंगन आपस में बहुत अच्छे दोस्त थे। दोनों साथ ही गांव की पाठशाला में जाते, साथ ही खेलते तथा अपना दुख सुख भी साथ ही बांटते थे। बैंगन और तोरई एक दूसरे का बहुत ख्याल रखते थे। उनकी दोस्ती की मिसाल पूरे गांव में सब लोग दिया करते थे। एक बार की बात है, बैंगन और तोरई के माता-पिता पड़ोस वाले गांव में किसी समारोह में हिस्सा लेने गए थे। उन लोगों ने बैंगन और तोरई को भी कहा, पर वे लोग माने नहीं। रहने दीजिए ना, जब ये मना कर रहा है। तभी वहां तोरई और उसका परिवार भी आ जाता है।
अरे देखिए ना, हमारा तोरई तो मना कर रहा है।
क्या हम इसको आपके घर छोड़ सकते हैं?
<laughs> अरे हम भी बस आपके पास आने ही वाले थे, यहाँ ये भी मना कर रहा है।
चलो अच्छा है, अब ये दोनों साथ में रह लेंगे और हम लोग साथ में चलते हैं, जल्दी आ जाएंगे। उसके बाद वह लोग बैंगन और तोरई को समझा कर वहां से चले जाते हैं। वे गांव नदी पार था, वहां जाने के लिए नाव का इस्तेमाल करना पड़ता था। समारोह से वापस आते समय उनकी नाव नदी में डूब जाती है, जिससे उन सब की मृत्यु हो जाती है। अब बैंगन और तोरई का इस दुनिया में कोई नहीं था। वे दोनों ही एक दूसरे का सहारा थे। तोरई के पिता का अपना एक खेत था, जिस पर खेती करके वे लोग अपना गुजर बसर करते थे। माता-पिता की मृत्यु के बाद अब तोरई अपने उस खेत में काम करने लगा। वहीं दूसरी तरफ बैंगन के पिता भिंडी जमींदार के यहाँ खेती का काम करते थे। पिता की मृत्यु के बाद अब बैंगन भिंडी के यहाँ काम करने जाता है। जैसे तैसे उन दोनों का गुजर बसर चलता था। वे दोनों एक दूसरे के सुख दुख में हमेशा साथ रहते। कभी तोरई बैंगन के साथ खेती करने चली जाती और कभी बैंगन को समय मिलता तो वह तोरई का हाथ बटाने आ जाता। वो खेती से मिलने वाले पैसों से अपना गुजर बसर करते थे, पर वह पैसे बहुत ही कम थे।
धीरे धीरे पैसों की कमी के कारण तोरई को अपने खेत बेचने पड़े। अब उसके पास बस एक खेत का टुकड़ा रह गया था। एक बार की बात है, बैंगन जब अपने काम पर जाने के लिए निकला तो उसने देखा कि तोरई के घर के दरवाजे अभी भी बंद पड़े हैं, क्योंकि दोनों दोस्त साथ ही काम पर जाते थे, पर अभी तक तोरई नहीं आया। बैंगन को चिंता हुई तो वह उसके घर चला गया।
दोस्त दोस्त, कहाँ हो तुम?
आज कुछ तबीयत ठीक नहीं लग रही है।
उसके बाद बैंगन तोरई को छूकर देखता है तो चौंकते चौंकते कहता है,
अरे, तुम्हें तो बहुत तेज बुखार है, तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने के लिए लाता हूँ।
उसके बाद बैंगन तोरई को कुछ खाने के लिए देता है और जल्दी से गांव के वैद्य गाजर को तोरई के घर बुला कर लाता है। गाजर वैद्य आते हैं और तोरई की जांच करने के बाद कहते हैं,
देखो बेटा बैंगन, तोरई को निमोनिया हो गया है, अब तुम्हें इसकी बहुत देखभाल करनी होगी।
आप चिंता न करें, मैं अपने दोस्त के लिए कुछ भी करूँगा।
और हाँ, हमें जल्दी से जल्दी तोरई को अस्पताल में भर्ती करना होगा।
पर इसमें कितना खर्चा आएगा?
मैं कम से कम सौ सोने के मुद्राएं लगेंगी या इससे कुछ ज़्यादा भी। और हाँ, जितना जल्दी हो तोरई को अस्पताल में भर्ती करना होगा, नहीं तो तोरई की हालत और ख़राब हो सकती है।
उसके बाद गाजर वैद्य वहां से चला जाता है। वैद्य के जाने के बाद बैंगन सोच में पड़ जाता है कि कैसे वे इतनी सारी मुद्राओं का इंतजाम करे और काफी देर सोचने के बाद वह कहता है,
अच्छा दोस्त, तुम आराम करो, मैं अभी आता हूँ।
अरे पर जा कहाँ रहे हो?
वो तुम्हारे इलाज के लिए मुद्राओं का इंतजाम करने।
पर इतनी सारी मुद्राएं कहाँ से आएंगी?
इसकी चिंता तुम मत करो, तुम्हारा ये दोस्त है ना अभी। तुम बस आराम करो, मैं यूं गया और यूं आया।
वहां से निकलकर बैंगन अपने जमींदार भिंडी के पास जाता है और उससे सारी बात बताता है। पर भिंडी जमींदार बहुत ही लालची किस्म का जमींदार था, इसीलिए उसने बैंगन को मुद्राएं देने से इनकार कर दिया।
चल निकल यहाँ से, तुझे यहाँ से एक फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी।
ऐसा ना कहो मालिक, इस समय मुझे पैसों की बहुत जरूरत है। आपसे नहीं मांगूंगा तो किससे मांगूंगा?
अरे कहीं भी जा मर, पर यहाँ से निकल।
भिंडी जमींदार बैंगन को बेइज्जत करके वहाँ से निकाल देता है। दुखी बैंगन वहाँ से रोते हुए निकल जाता है। रोते रोते वह एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है। तभी वहाँ एक आलू साधु आते हैं। बैंगन को रोते हुए देखकर वे उसके पास आते हैं। साधु को अपने पास आता देख बैंगन उठकर खड़ा हो जाता है।
प्रणाम साधु महाराज। कल्याण हो। क्या हुआ बेटा? अरे तुम रो क्यों रहे हो? लगता है किसी बहुत बड़ी मुसीबत में हो।
रोते रोते बैंगन साधु को सारी बात बताता है। उसकी बात सुनने के बाद साधु आलू अपने झोले में से एक चमकीला पत्थर निकालकर बैंगन को देते हुए कहते हैं,
ये लो बेटा, इसे अपने पास रख लो। पर मैं इसका क्या करूँगा? ये पत्थर मेरे किस काम का? आपका तो मैंने बताया था ना कि मुझे पैसों की ज़रूरत है, फिर भी आप मुझे ये पत्थर दे रहे हैं। <laughs> बेटा, इतने जल्दी किसी निर्णय पर नहीं निकला जाता है। पहले मेरी पूरी बात सुनो। ये कोई साधारण पत्थर नहीं है, ये एक जादुई पत्थर है। इससे तुम जिस चीज़ को भी छुओगे वो सोने में बदल जाएगी। और हाँ, ये पत्थर मैं तुम्हें सिर्फ़ छह महीनों के लिए दे रहा हूँ। छह महीने होते ही मैं आकर तुमसे ले लूँगा। ठीक है महाराज।
पत्थर पाकर बैंगन बहुत खुश होता है और खुशी खुशी अपने घर आ जाता है। घर आकर वह साधु के कहे अनुसार अलग अलग चीजों को छूकर देखता है। वह जैसे ही किसी वस्तु को छूता है वह तुरंत सोने में बदल जाती है। यह देखकर बैंगन बहुत खुश होता है और अपने दोस्त तोरई के पास जाकर उसको यह सारी बात बताता है।
ये देख मेरे दोस्त,
ये तो पत्थर है, पर तुम इसे मुझे क्यों दिखा रहे हो?
पत्थर ही है पर कोई साधारण पत्थर नहीं है।
मतलब?
ये एक जादुई पत्थर है। इससे मैं जिस चीज़ को छूऊँगा वो सोने की हो।
अरे वाह, पर ये तुम्हें कहाँ मिला?
बैंगन तोरई को साधु वाली सारी बात बता देता है। उसकी बात सुनकर तोरई कहता है,
मतलब दोस्त, हमें अब किसी से मदद नहीं मांगनी पड़ेगी।
हाँ मेरे दोस्त, पर हम सबसे पहले तेरा इलाज करवाएँगे।
उसके बाद बैंगन गांव के सबसे अच्छे वैद्य से अपने दोस्त तोरई का इलाज करवाता है और कुछ दिनों में तोरई बिल्कुल ठीक हो जाता है। वे लोग अब सोने की चीजें बेचकर अपने लिए खूब सारा धन इकट्ठा करने लगे। देखते ही देखते उनके पास बहुत सारा धन इकट्ठा हो जाता है।
बैंगन के अंदर पैसों का घमंड आने लगा, जिस कारण उसकी और तोरई की दोस्ती में दरार भी आने लगी। बैंगन अपने लिए एक बड़ा सा महल बनवा लेता है, जो वहाँ के राजा आम के महल से भी बड़ा था। ये खबर राजा आम को पता चलती है तो वह बैंगन को अपने पास बुलवाता है।
ये क्या सुन रहे हैं हम? तुमने हमसे भी बड़ा महल बनाया है। हाँ, बनवाया है। क्यों? ऐसा क्यों किया तुमने?
राजा आम समझ चुके थे कि यह बैंगन का अहंकार बोल रहा है। बैंगन ने कभी भी अपने जीवन में इतना धन नहीं देखा था, इसीलिए इतना सारा धन मिलने के बाद वह पागल सा हो गया था।
बैंगन, तुम ये किस तरह से हमसे बात कर रहे हो? तुम जानते नहीं हो हम यहाँ के राजा हैं, और राजा से ऐसे कौन बात करता है? तुम्हें इसकी सजा ज़रूर मिलेगी।
इसीलिए वे अपने सैनिकों को उसको बंदी बनाने का आदेश देते हैं, पर बैंगन सिपाहियों को पैसों का लालच देकर अपनी तरफ़ मिला लेता है और राजा आम को बंदी बनवा लेता है।
<laughs> जिसके पास ज़्यादा धन होता है, राजा वही होता है। अब मेरे पास तुमसे ज़्यादा धन है तो अब यहाँ का राजा मैं हूँ।
यह तुम ठीक नहीं कर रहे हो। देखना, एक दिन तुम बहुत पछताओगे। जो धोखा तूने मुझे दिया है, उसका फल तुझे एक ना एक दिन ज़रूर मिलेगा।
बैंगन अब राजा बनकर सब कुछ अपने हिसाब से करने लगा। हर काम में वह अपनी मनमानी करने लगा, जिस कारण वहाँ की प्रजा बहुत दुखी रहने लगी थी। समय ऐसे ही बीतने लगा और धीरे धीरे छह महीने का समय भी खत्म हो जाता है। फिर एक दिन साधु आलू बैंगन से मिलने आते हैं।
बैंगन बेटा, कैसे हो तुम? अरे साधु महाराज, आप प्रणाम।
खुश रहो।
आप यहाँ अचानक कैसे?
लगता है तुम भूल गए हो, पर कोई नहीं, मुझे सब याद है। छह महीने हो गए ना, तो मैं तुमसे अपना वह चमकीला पत्थर लेने आया हूँ।
चमकीला पत्थर देने की बात सुनने से बैंगन थोड़ा परेशान हो जाता है और सोचने लगता है।
अगर मैंने ये पत्थर वापस दे दिया तो फिर से मैं गरीब बन जाऊँगा। नहीं नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता हूँ। मुझे फिर से गरीब नहीं बनना है।
ऐसा सोचते हुए वह तुरंत पत्थर निकालता है और उसको निगल जाता है। यह देखकर साधु आलू बहुत हैरान होते हैं और कहते हैं,
ये तुमने सही नहीं किया। तुम्हारे मन में लालच आ गया है, इसलिए तुमने ऐसा किया। कोई बात नहीं, तुम्हें तुम्हारे इस लालच का फल ज़रूर मिलेगा। और उस दिन तुम मुझे याद करोगे, तब मैं आऊँगा तुमसे मिलने।
ऐसा कहकर वह साधु आलू वहां से चले जाते हैं और बैंगन अपने मन ही मन अपनी इस बात से बहुत खुश होता है, क्योंकि वह पत्थर अब उसके पास ही था। रात को जब बैंगन खाना खाने बैठता है तो वह जिस चीज को छूता है वह सोने की हो जाती है। यह देखकर वह बहुत परेशान हो जाता है। पूरी रात वह कुछ खा नहीं पाता। भूख से अब बैंगन का हाल बेहाल हो गया था, पर वह करता भी क्या? उसके पास अब एक ही उपाय बचा था और वह था उसका दोस्त तोरई। वह तुरंत अपने दोस्त तोरई को महल में आने का संदेश भेजता है। अपने दोस्त को मुश्किल में देखकर तोरई तुरंत महल पहुंच जाता है। उसके बाद वह उसको सारी बात बताता है। तोरई को एक उपाय सूझता है। तोरई उसको अपने हाथों से खाना खिलाता है कि तभी खाना खाते हुए वह अपने दोस्त तोरई को भी छू लेता है और उसका दोस्त भी सोने में बदल जाता है। यह देखकर बैंगन को बहुत दुख होता है।
ये क्या हो गया मुझसे मेरे दोस्त? मैंने क्या कर दिया? ये सब मेरी ही गलती है। मुझे नहीं चाहिए ये पत्थर। साधु बाबा, मुझे नहीं चाहिए ये पत्थर। आप ले जाओ इसे मुझसे।
तभी वहां साधु आलू आते हैं और अपने जादू से उसके पेट में से वह पत्थर निकाल लेते हैं।
मैं पहले ही तुमसे ले सकता था, पर तुमको सबक सिखाना भी ज़रूरी था। लालच ने तुम्हें अंधा कर दिया था, पर अब तुम्हें अपने किए की सजा मिल चुकी है।
ऐसा कहकर वह साधु आलू वहां से चले जाते हैं। सब कुछ पहले जैसा हो जाता है। बैंगन को भी अपने किए पर बहुत पछतावा हो रहा था, इसीलिए वह राजा आम को उसका राज्य वापस कर देते हैं और अपने दोस्त तोरई के साथ रहने लगते हैं।